किसी को अब हैरानी होती है, किसी को कोई शौक महसूस होता है। जब से mamata banerjee की सरकार आई है, सवाल तो ये पूछा जा रहा है कि बंगाल में कौन सुरक्षित है? संदेश खाली की हिंदू महिलाएँ सुरक्षित नहीं, ईडी एनआईए की टीम सुरक्षित नहीं, Ram Navami का पर्व मनाने वाले वहाँ के जो हिंदू फेथफुल्स है वो सुरक्षित नहीं। सुरक्षित केवल संदेश खाली का अपराधी शाहजहां शेख और भ्रष्टाचार में लिप्त टीएमसी का सिंडिकेट, केवल यही सुरक्षित है। और ये तो होगा ही जब प्रदेश की मुखिया Ram Navami के अवसर पर ऐसा ट्वीट करेंगी जैसे कि Ram Navami एक दंगाइयों का पर्व है, ऐसा प्रस्तुत करेंगी कि Ram Navami में तो अशांति फैल जाती है और दूसरे मजहबों के लिए जब उनके पर्वों के लिए ट्वीट किया जाता है तब तो कहा जाता है कि ये अमन और शांति का संदेश देते हैं। पिछले वर्ष भी जब Ram Navami में भरपूर हिंसा हुई थी तो उस समय पर दंगाइयों को बचाने का काम किसने किया? किसने क्लीन चिट दिया कि ये लोग तो दंगाई हो ही नहीं सकते? और एक नहीं, ऐसे अनेकों उदाहरण हैं कि mamata banerjee की सरकार ब्लास्ट के जो आरोपी हैं उनके बचाव में, दंगा करने वाले लोगों के बचाव में, बलात्कार करने वाले लोगों के बचाव में, भ्रष्टाचार करने वाले लोगों के बचाव में। तो जब संरक्षण ऊपर से मिलेगा तब निश्चित रूप से ऐसी शोभा यात्राओं पर हमला होगा। तो इसका मतलब ये स्टेट स्पॉन्सर्ड है या नहीं है तो जांच से ही पता चलेगा, पर स्टेट प्रोटेक्टेड जरूर है।
बंगाल में टीएमसी गवर्नमेंट बोला था कि सब बराबर है, सीएए एनआरसी और यूसीसी को जो है लागू नहीं होने देंगे।
mamata banerjee जी किसका विरोध कर रही हैं? ये परिकल्पना आज़ादी के समय महात्मा गांधी की थी, जवाहरलाल नेहरू जी की थी, ये अब्दुल कलाम जी की थी, ये हमारे तब के सबसे सर्वोच्च नेताओं की थी कि यदि कोई अल्पसंख्यक पाकिस्तान में, उस समय तो अनडिवाइडेड पाकिस्तान था, पाकिस्तान बांग्लादेश एक था, उसमें कोई भी प्रताड़ित होता है तो उनको वापस लाने की व्यवस्था होनी चाहिए, उनको यहाँ पर आने का अवसर मिलना चाहिए। दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तीन में मनमोहन सिंह जी जब नेता प्रतिपक्ष थे तो उन्होंने एल के आडवाणी जी को कहा कि इस प्रकार का कानून आना चाहिए। 2010, 11, 12 के कालखंड में जब दीदी का समर्थन भी शायद यूपीए की सरकार को था, तब कांग्रेस की सरकार ने एक रिपोर्ट बनाई पार्लियामेंट्री कमेटी की, जिसमें उन्होंने कहा पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश के अल्पसंख्यकों को नागरिकता दी जानी चाहिए और दो वर्ष के लिए ऐसी व्यवस्था भी यूपीए के ज़माने में थी। तो जब यूपीए करती थी, जब गांधी जी कहते थे तो वो चमत्कार, और आज अगर कोई उसी विचारधारा को आगे ले जाते हुए इस पर मानवता के दृष्टिकोण से काम करे तो वो गुनहगार। तो मुझे लगता है ये बन चुके हैं वोट बैंक की राजनीति के सबसे बड़े दुकानदार, और इसीलिए सीएए पर उनको लगता है कि जो महात्मा गांधी की विचारधारा को लागू किया जा रहा है वो गुनहगार।